जय हिंद। देखिए UNFCCC के द्वारा जो सम्मेलन बुलाया जाता है जिसे सीओपी कहते हैं, ये अभी जो COP 26 जो स्कॉटलैंड में हुआ इसके बारे में समझते हैं और नेट जीरो कार्बन इमिशन के बारे में क्या है इसको समझते हैं। देखिए, पृथ्वी का टेम्परेचर हमेशा बढ़ते जा रहा था जिससे क्लाइमेट चेंज का खतरा हो रहा था, इसलिए उन्नीस में इस पृथ्वी को बचाने के लिए पृथ्वी सम्मेलन बुलाया गया ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरियो में। अब इसे रियो सम्मेलन या पृथ्वी सम्मेलन भी कहते हैं। उन्नीस सौ इसका मुख्य उद्देश्य था इसने एक एजेंडा 21 पारित किया। एजेंडा 21 क्या है? देखिए, ये उन्नीस में हुआ। अब उन्नीस में इसको टर्म्स को समझिए, जब कभी हम कोई सन लिखते हैं, जैसे उन्नीस लिख रहे हैं, तो ये पहला जो दो अक्षर है ये इस सदी को बताता है जो शताब्दी या जो सेंचुरी बीत चुकी है। तो 19 लिखा है तो 19 सदी बीत चुकी है, और ये है एक उसके आगे है यानी 20वीं सदी चल रही है। और 20वीं सदी में भी देखिएगा तो ये आठ साल ही बचा हुआ है, यानी आठ साल बाद कौन सी सदी आ जाएगी? इक्कीसवीं सदी। जैसे अभी हम लिखते हैं, मान के चलिए 2008 लिखते हैं, तो ये वह सदी है जो बीत चुकी है, यानी 20 सदी बीत चुकी है और उसके आगे भी है, यानी एक और आगे तो इक्कीसवीं सदी। तो इन्होंने देखा कि उन्नीस में हम लोग इक्कीस उन्नीसवीं सदी बीत जी चुके, बीसवीं सदी में बस आठ साल बचा हुआ है, यानी कौन सी सदी आने वाली थी? तो इक्कीसवीं सदी आने वाली थी। तो इक्कीसवीं सदी को बचाने के लिए इन्होंने एजेंडा 21 पारित किया था और कहा था कि पृथ्वी को बचाना हर हाल में जरूरी है, क्लाइमेट चेंज से दिक्कत हो जाएगा। तो इसकी जिम्मेदारी इस सम्मेलन में दे दिया गया UNFCCC को। UNFCCC का फुल फॉर्म होता है United Nation Framework Convention on Climate Change. इसी की पूरी जिम्मेदारी देगी कि भैया तुम्हारा ही काम है कि पर्यावरण का ध्यान रखना। अब इसमें क्या है कि उस UNFCCC में एक सौ तिरानवे मेंबर देश बने सब। इसका मुख्य उद्देश्य था कि पृथ्वी के टेम्परेचर को हम दो डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं बढ़ने देना है, उससे कम ही रखना है। इसमें हर साल बैठक बुलाई जाने लगी। तो ये बैठक बुलाना जरूरी था ताकि इस बात का गहन चिंता और चिंतन किया जा सके कि कितना काम हुआ है। तो इसके सम्मेलन को ही सीओपी बोलते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। पार्टीज मतलब कौन कौन देश इसमें शामिल है, तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज को ही शॉर्टकट में सीओपी कहते हैं। ये सम्मेलन उन्नीस सौ से नहीं हुआ, हालांकि UNFCCC का गठन उन्नीस सौ में हो गया, लेकिन इसका पहला बैठक बुलाया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में। तो जब भी बैठक बुलाया जाएगा तो हर एक पार्टी यानी देश के मेंबर का बुलाया जाएगा, तो कॉन्फ्रेंस होगा, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जिसे सीओपी कोप कहते हैं। अभी जो हुआ, तो पहला जो सीओपी बुलाया गया था कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, वो उन्नीस सौ पंचानवे में जर्मनी में बुलाया गया। अब उसी के बाद टेंटेटिवली हर साल बुलाया जाता है। तो जो इस साल बुलाया गया है 2021 में, ये स्कॉटलैंड में बुलाया गया है। तो देखिएगा उस हिसाब से सीक्वेंस देखेंगे तो ये छब्बीसवां बैठक था, इसलिए इसे सीओपी 26 कहते हैं। अगला जब होगा तो उसे सीओपी 27 कहेंगे। तो सीओपी का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। अब एग्जाम में आएगा तो आप ये मत सोच लीजिएगा ये ये किसका हिस्सा है, UNFCCC का ही एक पार्ट है। ये एक मीटिंग होती है UNFCCC की ओर से कराया जाता है। अब इसमें क्या था खास बात, तो देखिए इस बार यह बैठक स्कॉटलैंड में बुलाई गई थी। स्कॉटलैंड के बारे में पहले समझिए, ये नीचे जो देश ग्रीन कलर का दिख रहा है ये ब्रिट, ये इंग्लैंड है, ये वेल्स है, तो ये इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड, जब इन तीनों चीजों को मिला देते हैं तो उसे ब्रिटेन कहते हैं। यही ब्रिटेन वाले भारत पर शासन किए थे। तो तीनों को मिला देने से बनता है ब्रिटेन। अगर आप इस ब्रिटेन में आयरलैंड का ऊपर का भाग उत्तरी आयरलैंड भी मिला देते हैं तो बन जाता है यूनाइटेड किंगडम, जिसे शॉर्टकट में यूके कहते हैं। तो हमारे ऊपर यूके वालों ने शासन नहीं किया, हमारे ऊपर ब्रिटेन वालों ने किया। तो ब्रिटेन में भी तीन आएगा, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स। ऐसे भी देखें प्रिंस ऑफ वेल्स भारत में आए थे, आगमन हुआ था यहाँ से। तो ये स्कॉटलैंड जो है वो ब्रिटेन का हिस्सा है। तो स्कॉटलैंड में इस बार सम्मेलन हुआ। इस सम्मेलन में तुर्की भाग नहीं लिया, चीन ने नहीं लिया, रूस ने भी भाग नहीं लिया। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य जो आकर्षक पॉइंट था वो था नेट जीरो कार्बन इमिशन 2050 तक। 2050 तक कार्बन का नेट जीरो कर देना है। अब इस सम्मेलन सीओपी 26 जो हुआ, यानी 26वीं बैठक, पहली तो पंचानवे में हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में, 26वीं 2021 में हो रही है। तो इसमें मुख्य उद्देश्य इन्होंने कहा कि पूरी दुनिया को 2050 तक नेट जीरो करना है। नेट जीरो मतलब जितना कार्बन का हम उत्सर्जन करेंगे उतना ही कार्बन को हम सोख लेंगे। जैसे हम मान के चलिए सौ रुपया कमाए तो सौ रुपया खर्चा कर दिए, इसको कहते हैं नेट जीरो हो गया, मतलब जितना आया उतना चला गया। तो हम ऐसा नहीं है कि कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन ही नहीं कर सकते, गाड़ियां चलेंगी तो धुएं निकलेंगे, किसी भी चीज को जलाइएगा तो उसमें निन्यानवे परसेंट है कि आपको उसमें क्या निकलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, और आधा जलाइएगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलेगा। तो हम कार्बन डाइऑक्साइड को तो रोक ही नहीं सकते, बट इतना है कि एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो इन्होंने 2050 का डेट दिया, लेकिन रूस और चाइना कहा कि भाई हम 2060 तक ही हम इसको कर पाएंगे। भारत ने कहा कि भैया हम 2070 तक कर पाएंगे। तो भारत नेट जीरो जो है वो 2070 तक कर पाएगा, क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा कार्बन की इमिशन को कम करेंगे तो फैक्ट्रीज वगैरह को बंद करनी पड़ेगी। अब कई देश ऐसे हैं जो Carbon Sink को कर देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को इतना ना सोख लेते हैं जिसका कोई हद नहीं। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड को सोखने की सबसे ज्यादा क्षमता समुद्र में थी, बट ये लोगों ने अब तक इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो हुआ था उसके बाद इतना ना कार्बन डाइऑक्साइड को सोखा है, इतना CO2 को सोखा है कि अब इनकी क्षमता खत्म हो चुकी है। अब महासागरों ने जवाब दे दिया, तो एक ही रास्ते बनते हैं जंगल। ये कार्बन डाइऑक्साइड को लेके फोटोसिंथेसिस करके ऑक्सीजन दे देते हैं। तो जहां जंगल ज्यादा है उन्हें Carbon Sink कहा जाता है। ब्राजील के जंगलों को Carbon Sink दुनिया का सबसे बड़ा Carbon Sink माना जाता है। उन्हें पूरी दुनिया का 20% ऑक्सीजन अकेले ब्राजील के जंगलों से आ जाता है, इसलिए उसे पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। हालांकि कई ऐसे भी देश हैं जहां पर कार्बन का उत्सर्जन बहुत ही कम होता है, इतना कम होता है कि उन्हें हम लोग मतलब Carbon Sink में रखते हैं। जैसे दो देश आते हैं इसमें सबसे प्रमुख, एक यहाँ आता है दक्षिणी अमेरिका के देश सूरीनाम। ये सूरीनाम में Carbon Sink बहुत ज्यादा है, यहाँ पे कार्बन का उत्सर्जन एकदम नेट जीरो अभी हो चुके हैं, ये लोग नेट जीरो हो चुके हैं।
और यहाँ भारत का पड़ोसी राज्य भूटान की बात करेंगे तो ये नेट जीरो तो है ही है, ये कार्बन निगेटिव है, यानी इसके पास कार्बन जितना उत्सर्जित होता है उससे ज्यादा ही उसको सोख लेता है। और अगल बगल भारत से भी जो सीओ टू उड़ के जाता है, चाइना से जाता है, नेपाल से जाता है, उसको भी ये सोख लेता है। तो अभी कार्बन डाइऑक्साइड के मामले में सबसे बेहतर देश है भूटान। देखिए सीओ टू का सबसे ज्यादा अगर उत्पादन का देखेंगे, उत्सर्जन कौन करता है, तो वो अमेरिका करता है, सत्ताईस परसेंट सीओ टू वो निकालता है। रीजन क्या है, वहां पे फैक्ट्रीज बहुत ज्यादा है, जितनी फैक्ट्री चलेंगे उसमें से धुआं निकलेगा, सीओ टू का उत्सर्जन ज्यादा होगा। डोनाल्ड ट्रंप तो कहते कि हम इस सीओ टू को मतलब कोप सम्मेलन से ही बाहर आ जाएंगे, तो जो बाइडन बहुत अच्छा है जो इस मैटर पे आया है। चाइना जो है वो चौदह परसेंट सेकेंड नंबर पे है, थर्ड नंबर पे भारत आता है सात परसेंट पे। देखिए सीओ टू का उत्सर्जन दुनिया में जितने विकसित देश थे, जो पहले इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ था ब्रिटेन वगैरह में, तो उन्होंने सीओ टू का उत्पादन किया, और जो बेचारे गरीब देश है उनके पास सीओ टू का उत्सर्जन ही नहीं हुआ। अब उन पे नियम लगाइए कि आप उत्सर्जन मत कीजिए, तो वो कहते हैं कि भैया तुमने पूरी फैक्ट्री लगाई, तुम इतने अमीर हो गए, तुमने पूरे पृथ्वी को चौपट किया, हम तो कुछ किए ही नहीं, अब हमारे पे नियम क्यों थोपते हो? एक काम करो, तो सोलर प्लेट से बिजली कैसे बनती है ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करो या फिर हमारी मदद करो। तो अमीर देश इस टेक्नोलॉजी को भी ट्रांसफर नहीं करते, अब कहते हैं हमसे खरीदो, तो कहता है हमको कौन चीज खरीदना है, तो पृथ्वी को हम चौपट होने देते हैं। तो इसके लिए एक अलग से बजट अलॉट किया जाएगा जिससे कि गरीब देशों को टेक्नोलॉजी खरीदने में या ट्रांसफर करने में सहायता मिल सके। अब हम ये जितना भी सीओ टू वगैरह का समस्या है ये विकसित देशों की ही अपनी समस्या है। अब भारत के ऊपर दबाव बनाया जा रहा था सारे देशों की ओर से कि नहीं आप भी 2050 तक कार्बन मतलब नेट जीरो कीजिए, तो भारत कहाँ से नेट जीरो कर देगा, हमें अपनी फैक्ट्रीज बंद करनी पड़ेगी। अब भारत के ऊपर इतना दबाव बनाया जा रहा था कि आप कोयले का उत्पादन कम कीजिए। अब आप ही देखिए कोयला की कमी पड़ी थी भारत में तो, तो ऑस्ट्रेलिया से खरीद के आया, हर चीज महंगी हो गई, बिजली महंगा हो गया, जितनी फैक्ट्रीज के प्रोडक्ट थे सब महंगे हो गए थे। तो अगर हम सीओ टू का उत्सर्जन कम कर देंगे तो हमारी फैक्ट्रीज भी शट डाउन होगी। एक्चुअली यही कोयला को जलाने से बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है, बट फैक्ट्रीज भी तो चलती है। भारत के सामने बड़ी समस्या, तो इसमें भारत ने बहुत ही बेहतरीन रणनीति चला। भारत ने कहा कि ठीक है चलो, अगर आप चाहते हैं कि हम सीओ टू कम उत्सर्जित करें तो हमको यूरेनियम आप उपलब्ध करा दीजिए। अब यूरेनियम देखिए, भारत <laughs> यूरेनियम भारत में होता नहीं है ना बराबर होता है, जादूगोड़ा की खान झारखंड की है, बट उसमें अच्छा यूरेनियम नहीं मिलता है। यूरेनियम से हम परमाणु बिजली बना सकते हैं और परमाणु बिजली जो होता है प्रदूषण नहीं फैलाता है, ना बराबर प्रदूषण फैलाता है। और ये परमाणु बिजली घर बहुत ज्यादा मात्रा में बिजली उपलब्ध करा देता है। लेकिन हमको यूरेनियम चाहिए, यूरेनियम हमें मिल नहीं पाता है क्योंकि नियम है कि यूरेनियम उन्हीं को इजीली मिलेगा जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप यानी एनएसजी के सदस्य हैं। अब एनएसजी की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी, वर्तमान में इसमें अड़तालीस देश है, अड़तालीस देश, भारत उसमें शामिल नहीं है। जो इसमें शामिल नहीं है उसे यूरेनियम इजीली मिल नहीं पाता है। हम लोग को इंडिविजुअली लेना पड़ता है, कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, कजाकिस्तान से, बड़ा टाइम लगता है, काफी महंगे मिलते हैं। तो भारत ने बहुत अच्छा दाव खेल दिया कि भैया एक काम करो, अगर हम चाहते हो कि हम कार्बन का कम उत्सर्जन करें, पृथ्वी को बचाना चाहते हो, तो तुम थोड़ा सा ईगो छोड़ो, एनएसजी में हमें शामिल कर दो। अब चाइना इसका विरोध कर देता है, चाइना कहता है कि हम एनएसजी में शामिल नहीं करेंगे, क्योंकि चाइना को पता है कि अगर एनएसजी में शामिल कर दिया जाएगा भारत को, तो भारत विदेशों से तो यूरेनियम खरीद के उसे बिजली घर में डाल देगा, और जो भारत का खुद का यूरेनियम है उसे हम परमाणु बम में डाल सकते हैं। अभी क्या है, हमारे पास यूरेनियम ही नहीं, तो थोड़ा सा यूरेनियम परमाणु बम के लिए डालते हैं, थोड़ा सा यूरेनियम हम डालते हैं बिजली घर के लिए। लेकिन जिस दिन एनएसजी के सदस्य बन जाएंगे उस दिन तो हम लोगों को आराम से बाहर से यूरेनियम मिल जाएगा, और भारत में इतना अवेलेबल है कि हम परमाणु बम की पूर्ति कर सकते हैं। अब भारत के ऊपर लो दबाव बनाओ, तो भारत ने साफ कर दिया कि दुनिया हमें एनएसजी का सदस्य बनाए, हम 2050 तक कार्बन फ्री मतलब नेट जीरो पे हम आ जाएंगे। अब चाइना इस पे अड़ंगा लगाता है, चाइना कहता है नहीं, पहले भारत एनपीटी पर साइन करे। एनपीटी का मतलब होता है न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, मतलब हम कभी भी अपनी परमाणु को मतलब परमाणु टेक्नोलॉजी को दूसरे को साझा नहीं करेंगे, और ना ही हम परमाणु बम को रखेंगे, परमाणु बम हम नहीं बनाएंगे, बल्कि हम परमाणु ऊर्जा को रखेंगे। तो ये नियम बनाया गया था 1968 में। भारत इस पर साइन नहीं किया क्योंकि भारत ने परमाणु बम बना लिया। एक्चुअली ये भेदभाव वाली संधि थी, इसमें कहा गया था कि पांच देश परमाणु बम रख सकते हैं, अमेरिका रख सकता है, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चाइना रख सकता है, इसके अलावा और कोई नहीं रख सकता है। तो भारत ने इस पर साइन नहीं किया। तो चाइना इतना होशियार है, वो कहता है कि ठीक है, अब समझिए, चाइना कहता है कि हम भारत को एनएसजी का सदस्य बनाने के लिए सहमत है, लेकिन भारत एनपीटी पर साइन करे तो भैया हम फंस जाएंगे ना, बिजली के चक्कर में परमाणु बम चल जाएगा हमला, तो हम लोग इस पे साइन नहीं करते। अब आप कहेंगे कि 148 में अकेले चाइना अड़ंगा कैसे लगा देता है, तो एनएसजी का रूल ही उटपटांग है। उसमें कहा गया कि किसी भी नए सदस्य की एंट्री से पहले अड़तालीसों सदस्य की, यानी पहले से उपस्थित सभी सदस्यों की सहमति जरूरी है। तो भाई सर्वसहमति में एक ही अड़ंगा आता है चाइना। तो चाइना कह रहा है कि आप एनपीटी पर साइन कीजिए तभी हम आपको एंट्री करने देंगे, नहीं तो नहीं करने देंगे। तो भाई सारे देश रेडी हैं, चाइना नहीं है। तो चाइना कहता ठीक है, तब एक शर्त पे हम करेंगे, अगर चाइना होगा तो पाकिस्तान भी हो जाएगा। अब यहाँ चाइना फंस गया क्योंकि भारत तो रेडी हो जाएगा, ठीक है हमको कर रहे हो तो पाकिस्तान को भी कर लो, लेकिन पाकिस्तान पे केवल चाइना ना रेडी होगा, बाकी के देश 48 जो देश है उसमें से अमेरिका भी है, फ्रांस भी है। अभी फ्रांस के राजदूत को पाकिस्तान वाले बाहर निकालेंगे, अरे उसका राजदूत तुम्हारे यहाँ है नहीं, वहाँ जो कार्टून बनाया था वो मर चुका है, लेकिन अभी भी हो रहा है, तो फ्रांस इनको रोक लगा देगा। तो भारत के लिए तो सही है, भारत कहते हैं हाँ पाकिस्तान को भी लाइए, कोई दिक्कत नहीं, आपका मन आप तालिबान को भी ला दीजिए, तो बाकी के बचे देश तो उसको रोक देंगे ना। तो भारत के लिए बहुत सही है, भारत के ऊपर दबाव बनाया जा रहा था, लेकिन हम सबको सोचना चाहिए कि हम अपने स्वार्थ के चक्कर में पृथ्वी को ना चौपट कर दे, इसलिए हम सबको इसके लिए भारत को तो एनएसजी का सदस्य बनना ही चाहिए, क्योंकि हमारी छवि अच्छी रही है, हमने कभी किसी को परमाणु हथियार की टेक्नोलॉजी साझा नहीं किया। तो हम लोग इस पर अभी बहुत जोर शोर से काम चल रहा है, बहुत जल्दी हम लोग एनएसजी के सदस्य बन जाएगा। तो चाइना जो दबाव बना रहा था उल्टा भारी पड़ गया उसके ऊपर, उसको समझ में नहीं आ रहा कि भारत में मतलब पंगा लेना ठीक बात नहीं है। अब एक एग्जाम के एस्पेक्ट से क्वेश्चन जरूरी है, याद रखिएगा। हाइड्रोजन को हम भविष्य का ईंधन कहते हैं।
फ्यूचर का ईंधन। जबकि यूरेनियम को हम आशा का ईंधन कहते हैं, हालांकि ये धातु है तो इसे आशा का धातु भी कह सकते हैं। ये पीले रंग का होता है इसलिए इसे येलो केक के नाम से जाना जाता है। दुनिया का सबसे महंगा पदार्थ होता है यूरेनियम, इससे महंगा दुनिया में कुछ भी नहीं है। कोहिनूर हीरा मतलब क्या होता है। अब टाइटेनियम होता है, इसे भविष्य का धातु कहते हैं। अब भविष्य का धातु और टाइटेनियम का प्रयोग मिसाइलों में करते हैं। मिसाइल की बाहरी परत टाइटेनियम की बनी होती है, इसलिए इसे स्ट्रेटेजिक यानी युद्धक सेना के काम में आने वाला स्ट्रेटेजिक धातु या भविष्य का धातु कहते हैं। जबकि भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहते हैं, आशा का ईंधन या आशा का धातु हम लोग यूरेनियम को कहते हैं। आई होप आप UNFCCC और COP सम्मेलन समझ गए होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।